नमस्कार बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका ट्रिक एंड कॉन्सेप्ट के इस चैनल पर। बच्चों, आप सबसे सबसे पहली मेरी बात यही है कि और बच्चों तक इस बात को पहुंचाइए, शेयर और लाइक की प्रक्रिया चलती रहे। The process of share and like should be going on, हमेशा चलती रहनी चाहिए। सो बच्चों, शुरू करते हैं आज आपके लिए एक स्पेशल पॉइंट ऑफ व्यू। अभी तक मैंने आपको ग्रामर के लॉजिक्स बताए थे, आज मैं आपको थोड़ा सा वोकेबलरी का लॉजिक बताता हूं। और अगर ये आपको लॉजिक पसंद आए तो जरूर ऑफलाइन में कॉमेंट करके बताना, ठीक है। ऑफलाइन में कॉमेंट नहीं करते फिर गुस्सा आता मुझे, ठीक है। तो जरूर बताइएगा कि हाँ आपको कुछ अच्छा लगा, कुछ अच्छी बात आपने सीखी। Now let us start the things. बहुत सारी बातों पर डिस्कशन करना है। देखो शब्दों से कैसे विकास क्रम जुड़ा हुआ है, शब्दों का डेवलपमेंट कैसे होता है, ठीक। मैं आपको सबसे पहले कुछ छोटे छोटे शब्दों के बारे में बात बताता हूं। देखो मेरे बच्चों, एक बार समझाऊंगा आपको हमेशा के लिए, फिर सारे वर्ड्स का समझ में आ जाएगा। अपने पास एक वर्ड है नाउन, अपने पास एक वर्ड है क्या, नाउन। समझना इस वर्ड को, इस वर्ड से कितने सारे डेवलपमेंट होंगे, ध्यान से सुनते जाइएगा, ठीक है। सपोज अपने पास एक वर्ड है, अपने पास एक वर्ड है यहां पर नाउन, इसी से अपने को एक वर्ड बन रहा है क्या, प्रोनाउन, है ना, बन रहा है कि नहीं, सुनना। और प्रोनाउन ये एक क्या चीज होती है, प्रोनाउन आप सबको पता है, प्रोनाउन वो चीज होती है जिसे हम पढ़ते हैं ग्रामर में। प्रोनाउन का मतलब हिंदी में क्या, सर्वनाम होता है। लेकिन हम इसे अब क्या बनाएंगे, वर्ब बनाएंगे, यानी कि हम इसमें सी ई और जोड़ेंगे। हम क्या जोड़ेंगे इसमें, सी ई और जोड़ देंगे, तो ये जो है बन जाएगा क्या, प्रोनाउंस। क्या बन जाएगा ये, प्रोनाउंस। बात समझ में आई? अब इस प्रोनाउंस को मैं बनाऊंगा, ये हो गया क्या, वर्ब। क्या बन गया ये, वर्ब। इसका मतलब क्या है, उच्चारण करना। क्या मतलब है, उच्चारण करना। बात समझ में आई, उच्चारण करना। अब इस प्रोनाउंस से मैं बनाऊंगा क्या, एक नाउन बनाऊंगा, यानी कि ये हो गया वर्ब, अब इसका क्या बनेगा, नाउन बनेगा। तो मेरे बच्चों जैसे ही हम करेंगे प्रोनाउन को नाउन बनाएंगे, तो हम क्या करेंगे, हम जैसे इसको कैपिटल लेटर लिखूं तो आपको ज्यादा अच्छा लगेगा। हम जैसे इसको नाउन बनाएंगे तो P R O N O U N और सी यहां तक लेंगे, और इसमें क्या जोड़ देंगे, I A T I O N. क्या जुड़ जाएगा इसमें, I A T I O N हम इसमें जोड़ देंगे। क्या समझ में आया? प्रोनाउन को जैसे ही हम क्या बनाएंगे, नाउन बनाएंगे, तो हम इसमें I A T I N जोड़ देंगे। और अब ये बन गया प्रोनाउंसिएशन। <clears throat> इसका तो उच्चारण करना, और इसका मतलब क्या हो गया, उच्चारण। क्या मतलब हो गया इसका, उच्चारण। अब जो बात समझाने जा रहा हूं ध्यान से सुन लेना, यही सारा सार छिपा हुआ मेरी बात को समझाने का, यही मेरी बात को समझाने का सारा सार छिपा हुआ है कि कभी भी प्रोनाउन को यानी कि नाउन वाले वर्ड को I A T I O N से जोड़ेंगे, कभी भी नाउन वाले वर्ड को I A T I O N के साथ जोड़ेंगे तो आपको सिर्फ इतना करना है कि इस ओ को यहां हटा देना है। तो सही क्या बनेगा, Pronunciation. Never call pronunciation, it is exactly pronunciation. P R O N U N C I A T I O N. तो दिस इज कॉल्ड प्रोनाउंसिएशन। आगे देखते हैं अगला वर्ड। अब सारे वर्ड्स आपकी उंगलियों पर नाचेंगे। कैसे नाचेंगे देखो, एक वर्ड होता है क्या? डिनाउंस। एक वर्ड क्या होता है? डिनाउंस होता है। और डिनाउंस भी इसी तरह से बना है क्या? डिनाउंस भी इसी तरह से बना है। तो डिनाउंस का मतलब क्या होता है आपको भी बताऊं। अच्छा, इसका होता है क्या? डिनाउंस का, प्रोनाउंस का मतलब क्या? उच्चारण करना। और वहां जब ये नाउन बन जाएगा, वहां जब ये नाउन बन जाएगा तो इसका मतलब बदल जाएगा और इसका मतलब क्या निकल आएगा? उच्चारण। बच्चे नाउन और वर्ब के इस अंतर को ध्यान में रखना, नाउन और इस वर्ब के अंतर को ध्यान में रखना, अगर नहीं ध्यान में रखोगे तो बात बिगड़ जाएगी। तो इसका उच्चारण करना और इसका तो उच्चारण। डिनाउंस, डिनाउंस का मतलब होता है किसी को क्या करना है? निंदा करना किसी की, यानी किसी की निंदा करना। बात समझ में आई? तो किसी की निंदा करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। और अब मैं इसका बनाऊंगा क्या? नाउन बनाऊंगा। तो एक नया शब्द जो आपका बनेगा, देखो कैसे बनता है। तो डिनाउंस का नया शब्द क्या बन गया? डिनंसिएशन, है ना। तो डिनंसिएशन। अब मैं एक्चुअली क्या है, ज्यादातर वर्ड हम स्मॉल लेटर्स में लिखते हैं तो बार बार वही आ जाता है। तो इसका सही शब्द बन जाएगा क्या? <clears throat> डिनाउंसिएशन। क्या मैं सही बोल रहा हूं? क्या मेरे बच्चों मैं सही बोल रहा हूं? डिनाउंसिएशन, क्या मैं सही बोल रहा हूं? डिनाउंसिएशन नहीं सर, आप गलत बोल रहे हैं। तो सही शब्द क्या हो जाएगा? आपको तुरंत इससे ओ हटा देना है, तो बन जाएगा क्या? डिनंसिएशन। और देखिए अगली बात, एक और वर्ड है आपके पास, अनाउंस। सबने पढ़ा है इस वर्ड के बारे में, सबने पढ़ रखा है इस वर्ड के बारे में और सब जानते हैं इस वर्ड के बारे में। अनाउंस, इसका मतलब क्या होता है? अनाउंस का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कोई घोषणा करना। क्या होती है? घोषणा करना, ठीक है। इसका मतलब निंदा हो गया, तो इसका निंदा करना, तो इसका मतलब निंदा, क्रिटिसिज्म। इसका मतलब घोषणा करना, तो इसी से मैं बनाऊंगा क्या? घोषणा, यानी कि नाउन बनाऊंगा। तो क्या होगा सही? क्या होगा मेरे बच्चों? सही क्या होगा? आपको बताने की जरूरत नहीं है, आप सब जानते हैं। ओ यू एन, ठीक है, C I A T I O N, बन गया क्या? डिनाउंसिएशन। तो इसका क्या आपका गड़बड़ हो गया? वही चीज जो आपको हटानी थी, क्या? ओ हटा देना था, तो बन जाएगा ये एनंसिएशन। और इसका मतलब क्या निकल आएगा? घोषणा। क्या मतलब निकल आएगा? घोषणा। तो ऐसे कई सारे शब्द हैं, एक शब्द के बारे में और बात कर लेते हैं। आपके पास एक शब्द है बड़ा प्यारा सा, the word is renounce. The word is renounce. ये आपको मिस स्पेल्ट में पढ़ने में बहुत जबरदस्त लगेगा, मिस स्पेल्ट में बहुत मदद करते हैं इस तरह के वर्ड्स। मिस स्पेल्ट में सारे वर्ड्स बहुत मदद करेंगे आपकी। The word is renounce, और जब हम इसका नाउन बनाएंगे, इसका मतलब होता है कुछ त्याग देना, त्यागना, ठीक है। और जब हम इसका बनाएंगे क्या, नाउन बनाएंगे, तो R E N O U N U N C I A T I O N. तो बच्चों क्या करना है, वही बात जो आपको सीखनी थी वो क्या, कि इसका ओ हट जाएगा तो बन जाएगा रेनंसिएशन, और इसका मतलब होगा क्या, त्याग, छोड़ देना किसी चीज को, ठीक। <clears throat> इसी तरह से मेरे बच्चों एक वर्ड होता है एक्सक्लेम। एक्सक्लेम का मतलब कोई सडन फीलिंग आती है ना, ठीक है, to express sudden feeling, to express sudden feeling, अचानक से कोई बात मन में आ जाती है तो हम उसके लिए एक्सक्लेम वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, एक्सक्लेम सडनली। अब इससे हम नाउन बनाएंगे, यानी कि अब नाउन बनेगा इससे क्या, इससे नाउन बनेगा, सुनिएगा आज कुछ वर्ड्स की बात करें ऐसे किसी और क्लास में, तो एक्सक्लेमेशन बनेगा। क्या बनेगा, एक्सक्लेमेशन। तो बच्चों जैसे ही टी आई ओ एन लगेगा तो वो वर्ब है, वो वर्ब है, ये नाउन बनेगा। तो जैसे ही टी आई ओ एन लगेगा तो आपको क्या याद रखना है, भूलना नहीं है कि इसका आई हटाना पड़ेगा। आई हटेगा तो बनेगा एक्सक्लेमेशन। इसी तरह से अपने पास एक और वर्ड होता है, एक होता है घोषणा करने के लिए वर्ड अपने पास और है प्रोक्लेम। कौन सा है, प्रोक्लेम। तो प्रोक्लेम से प्रोक्लेमेशन बनेगा, तो प्रोक्लेम से प्रोक्लेमेशन बनेगा। तो बच्चों क्या याद रखना है, वही बात जो मैं आपको बता रहा था, क्या, कि इसका भी आय हटाना पड़ेगा तो बन जाएगा प्रोक्लेमेशन। इसी तरह से एक वर्ड है बेटा रिपीट। इसी तरह से एक वर्ड है क्या, रिपीट, अक्सर एग्जाम में आता है, और रिपीट से जब हम नाउन बनाएंगे तो बनेगा रिपीटिशन, ठीक है, रिपीटिशन। और इसका भी आपको ए जो है यहां लगा हुआ है वो ए हटाना पड़ेगा। तो R E P A A T repeat होता है, और आर ई पी ई और टी आई, अगर इसमें आपने ए लगा दिया तो गलत हो जाएगा। R E P E T I T I तो बनेगा रिपीटिशन, यानी कि किसी चीज को बार बार याद करना, उसको रिवाइज करना। तो this is the point of view that I want to tell you, I wanted to tell you, ये पॉइंट आपको बताना चाहता था बच्चों। इसी तरह से वर्ड्स का क्रिएशन होता है और ऐसे ही वर्ड्स डेवलप होते हैं। तो कुछ और वर्ड्स के बारे में आगे जाके बात करेंगे। आज की क्लास के लिए आपके लिए इतनी ही जानकारी है बेटा, क्योंकि ज्यादा समय हम नहीं दे सकते इन क्लासेस में, इन कॉन्सेप्ट्स में। तो आगे और देखेंगे इसी तरह के। तब तक के लिए बच्चों बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ जुड़ने के लिए। Thank you.